हाय गाइस, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है अच्छे होंगे। तो चलिए बिना देरी किए शुरू करते हैं कहानी का आज का एपिसोड। वंश अपनी आँखें बड़ी बड़ी करके अपने सामने बैठी हूँ वीरा को देख रहा था जो कि गुस्से से उसे लगातार किस कर रही थी। वंश को तो समझ नहीं आ रहा था कि उसे करना क्या है। उसने वीरा को खुद से दूर करने की कोशिश की, पर वीरा काफ़ी अग्रेसिव होकर उसे किस कर रही थी और शायद वंश भी उसकी किस में पिघल रहा था, जिस वजह से आखिर में उसने थक हार कर उसे खुद से दूर करना बंद कर दिया और वह खुद भी किस में इन्वॉल्व होकर वीरा को किस करने लगा। कुछ देर बाद जब दोनों को सांस लेने में दिक्कत हुई तब दोनों ने एक दूसरे को छोड़ा। अभी भी दोनों एक दूसरे के काफ़ी करीब बैठे हुए थे। उन दोनों के टेबल से अंश, सिद्धि, आदित्य, रिद्धि के टेबल दूर नहीं थे, जिस वजह से उन चारों ने भी उन दोनों को किस करते हुए देख लिया था। वीरा ने लंबी लंबी सांस लेते हुए वंश की तरफ़ देखा। वंश भी लंबी लंबी साँसें ले रहा था। वीरा ने गुस्से से कहा, हिम्मत भी मत करना किसी और के बारे में सोचने की, किसी और को ज़िंदगी में लाने का ख्याल तो दूर की बात है, क्योंकि वीरा मित्तल अब ज़िंदगी भर तुम्हारा पीछा नहीं छोड़ने वाली। अगर मर भी गई ना तो भी भूत बनकर तुम्हारे पीछे घूमूँगी और तुम्हें किसी से शादी नहीं करने दूँगी। इसलिए वंश कपूर तुम्हारी बीवी तो वीरा मित्तल ही बनेगी, इसलिए अपने दिल और दिमाग में इस बात को गांठ बाँध लो, किसी और लड़की की तरफ़ आँख उठा कर भी नहीं देखोगे। मेरे अलावा दुनिया में मौजूद सभी लड़कियाँ जो तुमसे बड़ी है वह तुम्हारी माँ और जो तुमसे छोटी है वह तुम्हारी बहन। मैं इकलौती हो जो तुम्हारी लाइफ पार्टनर हूँ। समझ में आया तो अगली बार से मुझे इस तरह के झूठे किस्से कहानी सुनाकर बदलने की कोशिश मत करना, क्योंकि मुझे अच्छे से पता है तुम्हारी लाइफ में कौन है और कौन नहीं। और अगर तुम्हारी लाइफ में कोई लड़की होती भी ना तो अब तक उसका काम तमाम कर चुकी होती। मुझे कोई नॉर्मल लड़की मत समझो, मैं एक गुंडी हूँ, गुंडी जो तुम्हारे लिए कुछ भी कर सकती है। अब तक तो तुम मुझे जान ही गए होंगे, पिछले दो साल से तुम्हारा पीछा जो कर रही हूँ, पिछले दो साल से तुमने मुझे भाव नहीं दिया, फिर भी कुछ नहीं कहा, पर अगर किसी और लड़की के बारे में सोचा ना तो समझ लेना तुम तो गए काम से। वीरा की बात सुनकर वंश मुँह बनाकर उसे देख रहा था। उसे समझ नहीं आ रहा था कि यह लड़की बनी किस मिट्टी की है। उसके कितना भी बार कहने पर यह उसका पीछा नहीं छोड़ती, ना ही इस बात पर यकीन करती है कि वंश की ज़िंदगी में कोई और लड़की है।
वंश को लगा था कि यह जानने के बाद कि वंश एक कैरेक्टरलेस लड़का है, वीरा उसे छोड़ देगी, पर यहाँ तो वीरा को उसे पर खुद से ज़्यादा भरोसा था। वंश ने गुस्से से कहा, तुम कितनी बेरी बेवकूफ़ हो, तुम समझती क्यों नहीं हो, मुझे तुम में कोई इंटरेस्ट नहीं है, ना ही तुम्हारे इस बंदर जैसी शक्ल में। वंश की बात पर वीरा ने हँसते हुए कहा, और सच में तो फिर कौन है जिसके मोबाइल में मेरी तस्वीर है? कौन है जो रोज मेरा सोशल मीडिया खोलकर देखता है? वीरा की बात सुनकर वंश हैरानी से उसकी तरफ़ देखने लगा। वंश का हैरान चेहरा देखकर वीरा ने हँसते हुए कहा, तुम्हें क्या लगता है मुझे तुम्हारे बारे में कुछ नहीं पता मिस्टर वंश कपूर? मुझे अच्छे से पता है कि तुम मुझे स्टॉक करते हो। तुम्हें ये भी पता होता है कि मैं कहाँ हूँ, किसी लड़के के साथ हूँ, किसी लड़की के साथ हूँ, मैंने क्या किया क्या नहीं किया। इनफैक्ट तुमने तो मेरे पीछे एक जासूस भी लगा कर रखा हुआ है। जब प्यार करते हो तो मानने से क्यों डरते हो मिस्टर कपूर? वीरा ने शैतानी मुस्कुराहट के साथ कहा। अपनी पोल खुलता देखकर वंश का चेहरा टमाटर की तरह लाल हो गया। उसे शर्माता देखकर वीरा ने ज़ोर ज़ोर से हँसते हुए कहा, उफ, तुम्हारा ये शर्माना क्या होगा यार, जब हमारी सुहागरात होगी मुझे तो लगता है तुम घूंघट डालकर बैठोगे और मैं तुम्हारा घूंघट उठाऊँगी। यार हमारी सुहागरात तो दुनिया में सबसे अलग होगी, जहाँ पर मैं बोल्ड रहूँगी और तुम शर्माओगे, कितनी मज़ेदार होगी ना। मुझे तो सोच सोच कर ही एक्साइटमेंट हो रही है, चलो जल्दी से शादी करते हैं। वीरा ने कहा। उसकी बात सुनकर वंश जो कि शर्मा रहा था, अचानक से उसका चेहरा गुस्से से लाल हो गया। उसने वीरा की तरफ़ देखते हुए कहा, किसने कहा कि मैं तुम जैसी पागल से शादी करने वाला हूँ? वीरा ने बिना किसी एक्सप्रेशन के कहा, करने वाला हूँ नहीं, तुम्हारी शादी मुझसे ही होगी, चाहे तुम कुछ भी क्यों न कर लो। तो बार बार खुद को ये कहने से अच्छा है कि तुमसे शादी कौन करने वाला है, कौन करने वाला है। खुद को इस बात के लिए तैयार करो कि तुम्हारी शादी वीरा मित्तल से ही होने वाली है और मुझे तो बनना है मिसेज वीरा वंश कपूर। वीरा की बात सुनकर वंश उसे घूरने लगा। वीरा ने शरारती मुस्कुराहट के साथ कहा, वैसे होने वाले पति देव अब घूरने से ही काम चलाओगे या फिर कुछ खाना भी खाएँ? इतना कहकर उसने वेटर से कहकर कुछ मंगवाया। वही आदित्य की टेबल पर रिद्धि आदित्य को परेशान कर रही थी और बेचारा आदित्य शर्म के मारे लाल हो रहा था। रिद्धि ने आदित्य की तरफ़ देखकर शरारती मुस्कुराहट के साथ कह, वैसे जब हमारी शादी होगी तब भी तुम इसी तरह से शर्म आओगे, मतलब सब कुछ मुझे ही करना होगा। रिद्धि की बात सुनकर आदित्य की गाल टमाटर की तरह लाल हो गए। उसके लाल गालों को देखकर रिद्धि ने उन्हें खींचते हुए कहा, तुम कितने क्यूट हो क्यूटी।
आदित्य ने रिद्धि को घूरते हुए कहा, मुझे क्यूटी मत कहो। रिद्धि ने शरारती मुस्कुराहट के साथ कहा, तुम हो क्यूटी पाई यार, हमारे बच्चे ना बिल्कुल तुम्हारी तरह होनी चाहिए, प्यारे और क्यूट, कितने क्यूट होंगे ना वह, मुझे तो लगता है कि उन्हें बहुत नज़र लगेगी, इसलिए मैं तो अभी से बाबा जी के पास जाकर उनके लिए ताबीज बनवा लूँगी। रिद्धि की बात सुनकर आदित्य ने खुद को कंट्रोल किया और उसे घूरते हुए कहा, और तुम्हें क्यों लगता है कि मैं तुम्हारे साथ शादी करूँगा? रिद्धि ने उसके कॉलर को अपनी तरफ खींचते हुए कहा, क्योंकि मैं चाहती हूँ, और वैसे भी तुम्हारी बुकिंग तो मैंने पहले ही कर दी थी, तो अब तुम्हारे ऊपर मेरा हक है, तुम्हें किसी और को देखने भी नहीं दूंगी, तो किसी और से तुम्हारी शादी होना तो दूर की बात है। रिद्धि की बात सुनकर आदित्य ने रिद्धि को घूरते हुए कहा, तुम बहुत बड़ी चुड़ैल हो। आदित्य की बात पर रिद्धि ने हंसते हुए जहां जैसा तुम चाहे मुझे चुड़ैल कहो या डायन, जो भी हूँ तुम्हारी ही हूँ और तुम्हें ही मुझे जिंदगी भर झेलना है। आदित्य ने रिद्धि को घूरते हुए कहा, पिछले दो साल से झेल ही तो रहा हूँ, आखिर कहाँ तुमने मुझे चैन से जीने दिया दो साल तक। रिद्धि ने मासूमियत से कहा, मैंने क्या किया मेरे प्यारे क्यूटी, मैं तो बस तुम्हारे आगे पीछे घूमती थी ताकि कोई गंदी लड़की तुम्हारे ऊपर अपनी नज़र ना डाल दे, मैं तो तुम्हें प्रोटेक्ट कर रही थी और मेरी जैसी प्यारी लड़की को तुम चुड़ैल कह रहे हो, ये तो गलत बात है ना, मैं तो तुम्हें क्यूटी कह रही हूँ, तुम्हें तो मुझे कोई प्यारा नाम देना चाहिए जैसे बेबी सोना मोना। रिद्धि की बात सुनकर आदित्य ने अजीब सा मुंह बनाते हैं कहा, यह निब्बा निब्बी वाले नाम लेना बंद करो, मुझे इन नाम को सुनकर ही उल्टी करने का दिल करता है। निब्बा निब्बी सुनकर रिद्धि ने अजीब तरह से कहा, तुम्हें किसने कहा कि मुझे निब्बा निब्बी वाले नाम पसंद है? आदित्य ने कहा, अभी जो तुमने नाम लिए वह निब्बा निब्बी के ही है। आदित्य की बात पर रिद्धि ने शरारती मुस्कुराहट के साथ कहा, अरे मेरी जान, वह तो हम उसके लिए उसे करते हैं जिससे हम प्यार करते हैं, और मैं तो तुम्हारे प्यार में पूरी पागल हो चुकी हूँ, तो तुम्हें किस नाम से बुलाऊं? आदित्य ने रिद्धि को घूरते हुए कहा, तुम बस एक कम करो, मुझे पागल मत करो और शांति से मुझे कुछ खाने दो, क्योंकि अभी तक मैंने कुछ नहीं खाया। अंश के टेबल पर भी रिद्धि की तरह सिद्धि ने अंश को पूरी तरह से पागल किया हुआ था। अंश ने अपना सर पकड़ते हुए अपने दोनों हाथ सिद्धि के सामने जोड़ते हुए कहा, अरे मेरी माँ, मुझे बख्श दो। सिद्धि ने मुस्कुराते हुए कहा, तो तुम क्यों बार बार यह कह रहे हो कि तुम मेरे बॉयफ्रेंड नहीं हो, जब तुम जानते हो कि मैं तुमसे कितना प्यार करती हूँ और मैंने तुम्हारे अलावा किसी लड़के के बारे में सोचा भी नहीं, तो तुम्हें मानना चाहिए ना कि तुम मेरे बॉयफ्रेंड हो। अंश ने कहा, अरे मेरी माँ हो, तुम्हारा बॉयफ्रेंड हूँ, अब बस मुझे चैन से खाना खाने दो।
तीनों अपने अपने टेबल पर तीनों लड़कियों से परेशान होकर चुपचाप खाना खा रहे थे। वही तीनों लड़कियाँ जमकर तीनों की बैंड बजा रही थी। वही दूसरी तरफ सुकून और अरमान इस वक्त सुकून के रोज विला में मौजूद थे, जो कि उसे जनार्दन जी ने उसके एटीन्थ बर्थडे पर गिफ्ट किया था। इस विला की खासियत ये थी कि इसके चारों तरफ गुलाब ही गुलाब लगे हुए थे, वह भी हर कलर के। यहाँ पर इतना सुकून था कि सुकून को यहाँ पर आने के बाद जाने का दिल ही नहीं करता था। सुकून इस वक्त छत पर खड़ी बाहर के खूबसूरत नज़ारे को देख रही थी। अरमान ने पीछे से सुकून को पकड़ते हुए कहा, क्या सोच रही हो एंजल? सुकून ने बाहर की खूबसूरत वादियों को देखते हुए कहा, मिस्टर हैंडसम, आज रोहन भैया और अनन्या दीदी की भी शादी हो गई, हमारी कब होगी? सुकून के मुंह से फिर से शादी की बात सुनकर अरमान ने इस बार उसे कुछ नहीं कहा, बल्कि उसका चेहरा अपनी तरफ करके उसके चेहरे को अपने हाथों में भरते हुए कम आपको सच में शादी करनी है? सुकून ने अरमान की तरफ देखते हुए कहा, हमें तो आपसे शादी बचपन से करनी थी, पर आपको ही हमसे शादी नहीं करनी, शायद हम आपको पसंद ही नहीं है। इतना कहकर सुकून ने अपना छोटा सा चेहरा नीचे कर दिया। उसकी बात सुनकर अरमान ने सुकून को घूरते हुए कहा, फिर से यह बात कहने की हिम्मत मत करना, मेरी जिंदगी में आप क्या हो और क्या नहीं ये बात आप अच्छे से जानती है। अगर आपको शादी करनी है तो ठीक है, हम भी बहुत जल्दी शादी कर लेंगे। अरमान के मुंह से ये सुनकर सुकून, जो कि अपना चेहरा नीचे झुकाकर खड़ी थी, अचानक से उसकी आंखों में खुशी झलकने लगी। उसने अपना चेहरा ऊपर उठकर अरमान की तरफ देखते हुए कहा, सच में? उसकी आंखों में खुशी की चमक देखकर अरमान ने बस अपना सर हिलाया। अरमान की बात सुनकर सुकून ने खुशी से कूदते हुए कहा, thank you so much mister handsome. इतना कहकर उसने अरमान के गाल पर किस कर दिया। अरमान ने मुस्कुराते हुए कहा, बस इतना ही? सुकून ने मुस्कुराते हुए उसके दूसरे गाल पर भी किस कर दिया। अरमान ने शरारती मुस्कुराहट के साथ उसे कमर से पकड़कर अपने करीब खींचते हुए कहा, बस इतना ही रिवॉर्ड? सुकून ने मुस्कुराते हुए उसके लिप्स पर अपनी लिप्स रख दिए और उसे प्यार से किस करने लगी। अरमान भी सुकून को प्यार से किस कर रहा था। काफी देर किस करने के बाद जब दोनों को लगा कि आप सांस लेने में दिक्कत हो रही है, तब दोनों ने एक दूसरे को छोड़ा। दोनों लंबी लंबी सांस लेते हुए एक दूसरे की तरफ ही देख रहे थे। दोनों की आंखों में एक दूसरे के लिए प्यार नजर आ रहा था। सुकून ने अरमान की तरफ देखते हुए कहा, सच में हम जल्दी शादी करेंगे ना मिस्टर हैंडसम? सुकून की बात में डर नजर आ रहा था। उसे लग रहा था जैसे अरमान फिर से उसे कुछ दिनों बाद मना कर देगा। उसकी बात में डर महसूस करके अरमान ने उसके माथे से अपना माथा जोड़ते हुए कहा, अरमान राठौर कभी झूठ नहीं बोलता और आपसे तो कभी नहीं एंजल।
हम बहुत जल्दी शादी करेंगे। अरमान की बात सुनकर सुकून ने उसके लिप्स पर फिर से किस करते हुए कहा, सच में? अरमान ने उसे गोद में उठाते हुए कहा, सच में? अरमान ने फिर से उसे किस करना शुरू कर दिया और उसे लेकर कमरे में आ गया। सुकून भी मुस्कुराते हुए अरमान को किस कर रही थी। अरमान ने सुकून को बेड पर लिटा दिया और उसके ऊपर जाकर उसे किस करने लगा। कुछ ही देर में दोनों एक दूसरे के प्यार में खो चुके थे और दोनों की सिसकियां पूरे कमरे में सुनाई दे रही थी। करीब दो घंटे के बाद सभी आवाज़ें आने बंद हो गई। अरमान ने सुकून की तरफ देखा जिसका चेहरा गुलाबी हो गया था और उसका चेहरा पसीने से भीगा हुआ था। अरमान ने सुकून को अपने सीने से लगाते हुए कहा, आप ठीक हो एंजल? सुकून ने अरमान को घूरते हुए कहा, आप बहुत बुरे हो, आपने हमें कितना थका दिया। अरमान ने उसके माथे को चूमते हुए कहा, आप तो इतनी कमजोर हो, जरा सोचो हमारी शादी के बाद आपका क्या हाल होगा। आप तो सिर्फ इतने से ही थक गई, जब हम पूरी तरह से एक हो जाएंगे तब आपका क्या होगा एंजल? आपको तो अभी से मुझे स्ट्रांग बनाने की जरूरत है। अरमान की बात सुनकर सुकून का चेहरा गुलाबी हो गया। उसने अरमान की छाती में अपना चेहरा छुपाते हुए कहा, आप बहुत बुरे हो, हमेशा हमें चिढ़ाते रहते हो। अरमान ने सुकून को सीने से लगाते हुए कहा, सच में मैं बुरा हूँ। सुकून ने मुंह बनाते हुए अरमान की तरफ देखा। सुकून का चेहरा देखकर अरमान को हंसी आ गई। दूसरी तरफ कैफे में आखिर में तीनों का लंच कंप्लीट हुआ। बेचारे तीनों बॉयज की हालत इस वक्त काफ़ी खराब थी। तीनों बहनों ने मिलकर उन्हें इतना ज़्यादा तंग किया था कि तीनों को देखकर कोई भी यह कह सकता था कि तीनों को बुखार आ गया है। तीनों के गाल इस वक्त टमाटर की तरह लाल थे। आखिर में तीनों बॉयज ने एक दूसरे की तरफ देखा और अपनी अपनी वालियों की तरफ देखा। उन तीनों बहनों ने भी एक दूसरे को देखा और तीनों ने एक साथ उन तीनों दोस्तों को अपनी तरफ खींचकर उनके गाल जबरदस्ती किस किया। तीनों दोस्त जो यहाँ से भागने की प्लानिंग कर रहे थे उन तीनों को इस तरह से किस करता देखा कर फ्रीज होकर उन तीनों को देखने लगे। उन तीनों के चेहरे के एक्सप्रेशन देखकर रिद्धि, सिद्धि और विराट जोर जोर से हंसने लगी। अंश और वंश ने एक दूसरे की तरफ देखा और फिर आदित्य की तरफ। तीनों ने आव देखा ना ताव सीधा कैफे से बाहर भागे। उन्हें इस तरह से भागता देख बाकी सब भी हंसने लगे। वही तीनों बहनें हंसते हुए एक दूसरे के पास आकर खड़ी हो गई। इस वक्त सिद्धि और रिद्धि वीरा के अगल बगल खड़ी थी। तीनों ने अपने हाथ सीने पर बांधे हुए थे। रिद्धि ने हंसते हुए कहा, यार मेरा वाला तो काफी क्यूट है। उसकी बात सुनकर सिद्धि ने कहा, नहीं यार मेरा वाला तो टमाटर की तरह लाल हो गया था, पूरा क्यूटी पाई है। वीरा ने कहा, उनकी तारीफ करना बंद करो, अब जितनी जल्दी हो सके हमें घर पर बात करनी है, क्योंकि इन तीनों नमूना पर मुझे बिल्कुल भरोसा नहीं है। इतने ज़्यादा भोले हैं कि कोई भी लड़की ने फंसा सकती हैं, मैं नहीं चाहती कि मेरे वंश पर कोई बुरी नज़र डालें। वीरा की बात पर रिद्धि और सिद्धि ने अपना सर हिलाया। तीनों बहनों ने एक दूसरे की तरफ देखा और कैफे से बाहर निकल गई। वही अंश, वंश और आदित्य तीनों इस वक्त गाड़ी में बैठकर लंबी लंबी सांस ले रहे थे। आदित्य और अंश ने एक साथ वंश को घूरते हुए कहा, तेरा प्लान फ्लॉप रहा। वंश ने मासूम सी शक्ल बनाते हुए कहा, अब मैं क्या करूं, मुझे क्या पता था ये चुड़ैल इस प्लान को भी फ्लॉप कर देगी। आदित्य ने कहा, तो अब हम क्या करें? वंश ने कहा, अब हम कुछ नहीं कर सकते, जो भी करना है वह तीनों ही करेंगे। वंश की बात पर अंश ने भी अपना सर हिलाया। तीनों दोस्तों ने एक दूसरे की तरफ देखा और गाड़ी चलाकर वापस घर की तरफ चले गए। वही वीरा, रिद्धि, सिद्धि तीनों मित्तल मेंशन पहुंचे। जैसे ही उन तीनों ने अंदर कदम रखा, उन्हें किसी की भारी आवाज सुनाई दी। उन्होंने पलट कर देखा तो वीरा के पापा और रिद्धि सिद्धि के बड़े पापा विशंभर जी ही उन्हें घूर रहे थे। अपने पापा को देखकर वीरा की हालत खराब हो गई। तभी विशंभर जी ने उन तीनों की तरफ देखते हुए कहा, कहाँ गई थी आप तीनों? वीरा ने मुस्कुराते हुए कहा, पापा वह तो हम बस बाहर घूमने गए थे। विशंभर जी ने कहा, अच्छा तो आप तीनों के साथ जो लड़के थे वह कौन थे? उनकी बात सुनकर तीनों की हालत खराब होने लगी। उन तीनों की हालत ऐसी हो गई थी जैसे वह अभी रो देंगे। आज के लिए बस इतना ही। प्लीज चैनल को subscribe and like comment share जरूर करें।